जन्वरी की रात की एगटना है जिसमें एक यूवती का शव रामद हुआ था चाकों से प्रहार उसके उपर किया गया था इस ही मुकदमे का नावरन हुआ है आरोपी की इसमें गिरफतारी हुई है और इसमें विस्तित विवरन इस तरीके से निकल के आया है कि जिसने मर्डर किया है आरोपी ने वो तीन वर्ष तक करीब लिव-इन रिलेशेंशिप में था जो मृत का थी और इन लोगों का किसी बात पर मन मुटा हुआ और फिर आपस में जगड़ा हुआ दोनों फिर अलग हो गए और उसी के बाद उस लड़के ने इसे हत्या को अंजाम दिया इसकी गरफतारी इसमें होगी है बताया जा रहा है कि कुछ पैसे का लें देने भी था कि इस तरीके की भी बात प्रकाश में आई है उन सब पहलों पे भी इन्व प्रेरी नौकरी की थी दोनों लोगों ने वहीं से ही इन दोनों का संपर्क हो एसा विवेचना में आया है उसे आला कतल जो चाकु वगरा जे मर्डर हुआ था वो परामद की हुए और मौके के अविडेंसेज ने सभी उसमें मौके के जितने अविडेंसेज पाए गए हुए हैं तो उन सब के बेसे स्पेस की ग्रिफतारी हुई है सर सवाल यह उठता है कि इसको कैसे पता था कि अपर पे कोई नहीं है तो जटना को अन्जाम देना है कहां से इसे मन में प्राइब के तच में था यह मृतका के तच में था इन लोगी बात आपस में हुती गती तो इसे पता लग गया था कि गड़ नहीं है नहीं हो से पता था था कि अपने दोस्तों वगरा कि जाथ अपने कुछ इस्तानों पर जब पुलिस ने जब रेड की तब इसकी गिफतारी हुई है कि अभी तक भाई का रोल नहीं अभी तक निकल किया एक तो भाई के अभी गिरफतारी नहीं की गई है उसके भूमी के बारे में भी जाच की जारी है अभी तक रोल नहीं हाए तो इसके भूमी के बारे में भी जांच की जारी है अभी तक रोल नहीं हाए अभी तक रोल नह चापो है चापो कहा हुआ हुआ है आप चापो कहा है चुली है क्या कि इस्कृट्टिस की जारे लंगी बनेगे कि विजवल्स जादे चाहिए होगा विनाइटीज यह है चेकर पैके जारे ना तक सब्सक्राइब तो जो जोब लो जो अच्वारा तक सकता है तो जोब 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 जो जोब जोब है उता है टोब जोब लोब जोब खिए झाल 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 झाल